नमस्कार, AKASHVANI ITANAGAR और अरुण एफएम 103.1 मेगाहर्ट्ज़ सुनने वाले सभी श्रोताओं का इस विशेष कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत करती हूँ। मैं आपके रेडियो साथी गैर अता। गर्मी का मौसम है, फलों का मौसम है, साथ ही बारिश का भी मौसम है और बारिशों में होने वाली कई बीमारियों का मौसम है। श्रोताओं, इस मौसम में होने वाली कई बीमारियों में से एक है Diarrhoea या दस्त, जिसे एक घातक व जानलेवा बीमारियों में शामिल किया जाता है। तो आज इस कार्यक्रम में हम जानेंगे Diarrhoea और उनके रोकथाम के विषय में, और जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में है doctor Tana Natung, state nodal officer, child health, Arunachal Pradesh. Sir, आपका स्वागत है स्टूडियो में।
धन्यवाद।
तो सबसे पहले हम Diarrhoea को जानते हैं, जिसे हम दस्त कहते हैं, इसे जानते हैं कि ये किस तरह की बीमारी है।
Diarrhoea यानी कि जो हम लोग मेडिकली जो हम कहते हैं इसके बाकी ऐसे लेमैन या जब हमारे कॉमन पब्लिक लोग जो समझते हो तो वाटरी स्टूल होने से Diarrhoea है।
जी।
मगर हम जब ऐसे डॉक्टर बात करते हैं तो कम से कम दिन में तीन बार, तीन बार से ज़्यादा लूज स्टूल, वाटरी स्टूल जो पास होता है तो हम उसको Diarrhoea कहते हैं।
हम्म।
तो इसमें भी ऐसे होते हैं कि कुछ कुछ Diarrhoea एक दो दिन चलते हैं, कुछ कुछ बहुत लंबे चलते हैं।
हम्म।
तो उसको हम लोग जो एक दो दिन में होते हैं, जैसे कि टू थ्री फोर डेज होता है, तो उसको हम लोग एक्यूट Diarrhoea कहते हैं।
हम्म।
और उसका कोई पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जैसे कि कीटाणु के कारण वो होते हैं, बैक्टीरिया हो या वायरस हो, तो उसके कारण वो होता है।
हम्म।
या तो कभी कभी कुछ फूड पॉइजनिंग हम जो कहते हैं, आप खाना ठीक से पकाया नहीं या उसमें कुछ कीटाणु रह गए, उसको आपने खाया तो उससे भी Diarrhoea हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ये सब चीज़ को हम एक्यूट Diarrhoea में मानते हैं। तो उसको दवा खाएंगे तो एक सप्ताह या दस बारह दिन में ठीक हो जाते हैं।
हम्म।
और एक है क्रोनिक Diarrhoea। तो क्रोनिक Diarrhoea कम से कम चौदह दिन से ज़्यादा जो लूज स्टूल पास करते रहते हैं उसको हम क्रोनिक Diarrhoea कहते हैं।
हम्म।
तो इसमें मेनली उसका पेट में या उसके जो इंटेस्टाइन में कुछ प्रॉब्लम होता है तो उसके कारण यूजली ये सब होता है।
हम्म।
तो देर वे डिफ्रेंशिएशन उसमें ट्रीट ऑफ मैनेजमेंट वो सब अलग अलग हो जाता है।
हम्म।
तो इसीलिए हमारे तरफ से यही कहेंगे कि अगर हमारे जो भी पब्लिक या जो भी सुन रहे हैं श्रोतागण, तो उनको ये याद रखना चाहिए कि तीन से ज़्यादा लूज मोशन होता है तो वो Diarrhoea है।
हम्म।
और कभी कभार एक दो चल के खुद ठीक भी हो जाते हैं, हाँ, तीन बार से ज़्यादा तो वो होने से तो उसको Diarrhoea कहते
दिन में तीन बार। हम्म, हम्म। और ये Diarrhoea जो कितना डेंजर या घातक हो सकता है?
हैं। वैसे हमारे जो एक्सपीरियंस ये कहता है कि हमारे एडल्ट में जो Diarrhoea होते हैं यूजली वो जानलेवा नहीं होते हैं, लेकिन जहाँ तक हमें देखा है या जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिला है तो उसमें अंडर फाइव जो पाँच साल से कम बच्चों में ये Diarrhoea अगर सही तरीका से मैनेज नहीं किया गया, ट्रीटमेंट नहीं दिया गया, तो वो जानलेवा भी हो सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, पाँच साल तक के बच्चों में।
हाँ, पाँच साल से कम वालों को।
हम्म, हम्म।
और जब मैं ये बात कर रहा हूँ तो मैं श्रोतागण को ये भी बताना चाहता हूँ, हमारे भारत में कम से कम forty four to fifty thousand साल में बच्चे मरते हैं Diarrhoea के कारण।
सिर्फ Diarrhoea की वजह से।
हाँ हमारे भारतवर्ष में।
हम्म
और अगर आप इसको एक दिन में बोलेंगे तो कम से कम से fifteen hundred one thousand four hundred forty जैसे बच्चे एक दिन में मरते हैं। तो आप जस्ट सोच के देखिए कि कितना बड़ा है।
हम्म हम्म
लेकिन हमारे स्टेट में स्पेशली पिछले साल कोई डेथ्स नहीं हुआ।
हम्म
इस साल अभी कुछ रिपोर्ट्स आई है लोंगडिंग डिस्ट्रिक्ट से दो तीन बच्चे मरे हैं कह रहा है। और हाँ Diarrhoea की वजह से।
Diarrhoea की वजह से।
तो इस बार जो लोंगडिंग से खबर आया है उसको भी हम कभी डिस्ट्रिक्ट के साथ में कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। एंड अभी तक जो दो तीन बच्चे जो रिपोर्टेड है डेथ्स उसके बाद में कोई डेथ्स अभी तक रिपोर्टेड नहीं है।
हम्म हम्म
और केसेस जो है हम लोग सुनने में आए कि अभी भी केसेस नए नए आ रहे हैं तो इसीलिए मोस्ट प्रोबेबली हम लोग स्टेट टीम में वहाँ जाके विजिट करेंगे।
ओके। हम्म ये वाकई में चिंता वाली बात है। तो अभी आप शुरू में बहुत हल्के से बता रहे थे कि किस तरह से Diarrhoea हो सकता है, तो हम चाहेंगे कि आप विस्तार से बताएं कि Diarrhoea किन कारणों से हो सकता है।
Diarrhoea मेनली हम जब कहेंगे तो जो हम लोग बैक्टीरियल जो इन्फेक्शन कहते हैं ना, कीटाणु जो इन्फेक्शन, तो उसके कारण हो सकते हैं।
हम्म हम्म
और मेनली इसमें बैक्टीरिया फिर कैसे हमारे बदन में आते हैं तो वो जानने की ज़रूरत है।
हम्म
इसमें मेनली हम लोग पानी जो हम लोग पानी जो पीते हैं अगर वो साफ़ सुथरा नहीं है, ये बैक्टीरिया आ सकते हैं, बदन में जाएंगे फिर वो इन्फेक्शन करेंगे।
हाँ।
फिर अगर हमारे खाना पीना अगर सही तरीका से पकाया नहीं, वो इन्फेक्टेड है खाना ना, जैसे कि हम कभी कभार खाना को ठंडा खाना को खाने का जो हम लोग का आदत है तो वो वाला चीज़ को अवॉइड करना है, क्योंकि रात को खाना पका के आपने तो फ्रेश खाया, फिर जो बच गया उसको आप बंद करके रखा, फिर सवेरा फिर उसको बगैर गर्म करके आप खा खाते हो, तो ऐसे ऐसे खाना जो ठंडा खाना है वहाँ से इन्फेक्शन होने का चांसेस है, तो फूड पॉइजनिंग वो सब भी हो सकता है, तो उसमें भी Diarrhoea हो सकता है।
हम्म हाँ। हम्म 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 हम्म, हाँ।
उसके बाद में हमारे कुछ कुछ स्टमक पेन या स्टमक से रिलेटेड कुछ डिजीजेस हैं तो उससे भी Diarrhoea हो सकता है, जो क्रोनिक जो हम बोल रहे हैं।
हम्म हम्म हाँ।
तो मेनली ये चीज़ इसमें फिर हमारा अपने पर्सनल हाइजीन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर हम प्रॉपरली हैंड वॉश नहीं करके खाना खाते हैं तो उसमें भी थ्रू हमारे हाथ के थ्रू भी मतलब बैक्टीरिया या कीटाणु पेट में प्रवेश कर जाएंगे और फिर Diarrhoea होने का चांसेस होता है।
जी। हम्म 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 जी।
तो मेनली हम इसमें तीन चीज़ कहेंगे कि फर्स्टली पोर्टेबल वाटर, पानी पीना और साफ वाला पानी पीना है।
हम्म
खाना जो भी खाता है साफ ठंडा खाना मत खाइएगा, गर्म करके खाइएगा। और उसके बाद में अपने हाथ को हरदम साफ करना है, hand washing is very important.
hmm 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 जी, तो ये टोटली हाइजीन से रिलेटेड एक बीमारी है और शायद यही कारण है कि बड़ों में इसकी वजह से मृत्यु नहीं होती है, क्योंकि बच्चे जो खुद का हाइजीन मेंटेन करने में थोड़ा वो नहीं कर पाते हैं, तो शायद इसलिए। तो सवाल एक ये है कि ये इस मौसम में ज़्यादातर बारिश के मौसम में क्यों होता है?
बारिश के मौसम में सवाल मतलब आपने जो पूछा सही है, ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है इनफैक्ट ये बारिश के समय में ऐसे होता है कि हम लोग का जो वाटर सोर्सेस होते हैं, वो कंटामिनेटेड हो जाते हैं।
जी। हम्म। ओके।
जब बारिश गिरता है तो बारिश के पानी पहाड़, जगह, खेत, नलियाँ, वो सबसे गंदा गंदा चीज़ को लेके फिर वो ये जब पानी कोई वाटर सोर्स में जाते हैं, जैसे कि आजकल हम लोग का जो वाटर टैंक्स वगैरह हो तो कोई स्ट्रीम में बनाया जाता है तो वहाँ पे जाके वो वहाँ पे डंप हो जाते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म। हाँ।
तो उस समय अगर प्रॉपरली हम लोग पानी को क्लीन नहीं करते हैं या क्लोरिनेशन नहीं डालते हैं तो ये वाला पानी हर घर के टेप में पहुँच जाएँगे, कंटामिनेटेड वाटर।
हम्म हम्म। हाँ।
तो हो सकता है कि पानी देखने में साफ हो, लेकिन उसमें बैक्टीरियाज होगा तो उसको पता नहीं चल के हमारे लोग पानी सीधा पी लेते हैं बगैर बॉईल करके।
हाँ। हम्म।
तो इसीलिए जब ये स्पेशली मानसून सीजन में आप भले ही टेप से पानी कलेक्ट करो, पानी भले ही देखने में साफ लगे, लेकिन उस पानी को कैसे भी बॉईल करके आप खाना भी बनाइए और बाद में पीना भी उसी से होना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और बॉईल भी ऐसे होना चाहिए कि सिर्फ गर्म करना नहीं है, जो हम रोल बॉइलिंग कहते हैं ना, पानी जब रोल बॉइलिंग, हाँ, तो वो कम से कम 20 मिनट उबालना है, उससे कम नहीं।
अच्छी तरह उबलने देना। अच्छा।
अगर आप पाँच मिनट के सिर्फ उबाला और उतारा तब भी उससे भी, हाँ, कोई भी टेप के पानी को कम से कम 20, उसमें 20 मिनट इसलिए उबालना पड़ता है कि हम कुछ स्पोर्स बोलते हैं, वो बैक्टीरिया का एक फॉर्म होता है, तो उसमें और प्रोटेक्टिव कवरिंग में रहता है, तो वो लोग जल्दी नहीं मरता है।
हम्म हम्म। कोई भी टेप का पानी। हम्म। हम्म
नॉर्मल बैक्टीरिया तो 10-15 मिनट में भी बॉयल में मर जाता है, लेकिन जो स्पोर्स होते हैं, स्पोर बियरिंग बैक्टीरिया बोलते हैं, उन लोगों को कम से कम जो भी हो 20 मिनट तक उबालना है रोल बॉइलिंग, तभी उन लोग मरते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो अगर ये लोग को नहीं मारा, आप पानी पी लोगे तो Diarrhoea से आप भी सफ़र करोगे, सभी जो भी ऐसे पीते हैं ना। तो इसीलिए मैं जितना भी श्रोतागण है आप लोगों से मैं यही कहूँगा कि स्पेशली जो हमारे बारिश के दिन में, समर सीजन में, आपका टेप पानी को कैसे भी हो आप लोग बॉईल कीजिए।
हम्म
बड़ा बड़ा आप लोग का ये कॉस्टली वाला ये जो हम लोग का फिल्टर होता है वो सब इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं, जो थर्टी फोर्टी थाउजेंड का।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
बस आपके पास में चूल्हा हो, आग हो, एक बर्तन हो, उससे भी आप सेफ रह सकते हैं बगैर।
बर्तन हो। हम्म। हाँ बिल्कुल।
और बस साथ में आपका हाथ हरदम हाथ धोए खाना खाने से पहले, और जिस बर्तन से आप पानी पीते हैं, क्योंकि अभी पानी तो साफ है लेकिन आप जिस ग्लास साफ नहीं है तो उसे पियेंगे तो फिर ग्लास से भी कंटामिनेट होकर आ जाएगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हाँ।
तो जो भी ग्लास यूज़ करते हैं, ग्लास को भी प्रॉपरली गर्म पानी से साफ कीजिएगा, बॉइल्ड वाटर से साफ करके रखिएगा। और जब भी पानी निकालते हो बर्तन से, जो बॉइल्ड पानी को, तो उसको भी आप कोई साफ वाला या तो ग्लास से या तो आपका कोई ये होगा, ये चम्मच होगा लंबा हाथ वाला, उसे निकाल के पीने से तो पानी साफ रहेगा।
हम्म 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 हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और फिर जब खाना पकाते हैं तो तब भी सकने से मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ये बॉयल पानी से ही कीजिए, ठंडा पानी से नहीं।
अच्छा। हम्म हम्म। पहले पानी बॉईल कर लीजिए उसके बाद उसी पानी से खाना पकाइए।
लेकिन हम हाँ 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 तो इसमें मेनली हम ये कहेंगे कि चलो खाना तो बॉईल हो जाते हैं पकते वक्त, सब्जी भी बॉईल हो जाते हैं, लेकिन आ, हमारा कुछ सैलेड वगैरह बनाते हैं हम लोग, चटनी सैलेड, वो सबको होशियारी के साथ करना है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
वो सबको जो भी हम लोग बनाने से पहले उसको बॉइल्ड पानी से ही साफ करें, क्योंकि ये वाला जो सैलेड के होते हैं हम लोग उसको ग्रीन फ्रेश लेते हैं, वो भी खेत से।
हम्म हाँ।
तो बारिश गिर के ज़मीन से चीटा पड़ता है पत्ते वो सब में, उसमें फिर बैक्टीरिया आ जाएँगे।
हम्म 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 हम्म।
तो बैक्टीरिया को तो हम आंख से दिखाई नहीं देते हैं, तो इसके लिए उसको सकने से ला के बढ़िया से वही पानी जो गर्म किया वाला पानी से साफ कीजिएगा, उसके बाद में उसको काट के सलाद के लिए यूज़ कीजिएगा।
हम्म हम्म।
और वैसे भी हम के लोग कच्चा कच्चा पत्ता खाने में बहुत ये है, ये विश्वास रखते हैं।
हाँ। वही वही।
हाँ,
तो हम Diarrhoea के जो भी रोकथाम है जो प्रिवेंटिव मेजर्स है उस पर ज़रूर बात करेंगे लेकिन जल्दी से हम ट्रीटमेंट पर बात करना चाहेंगे कि कैसे अगर किसी को Diarrhoea हो गया तो कि, क्या ट्रीटमेंट है इसका?
इसका हम आ, ऐसे कहेंगे, एक है घर में ट्रीटमेंट दे सकता है जो हम लोग डोमेस्टिक लेवल पे ही कर सकते हैं, और एक है हॉस्पिटल में ले जाना।
जी। हम्म। हम्म।
तो इसमें स्पेशली हम लोग उस बच्चे को जो माइल्डली डिहाइड्रेटेड है, जब बच्चे Diarrhoea से सफ़र करते हैं तो उन लोग टॉयलेट के थ्रू या वॉमिटिंग के थ्रू बॉडी फ्लूइड्स काफ़ी लॉस करते हैं, तो उसके कारण उन लोग डिहाइड्रेट हो जाते हैं, बदन में जो हमारे पानी की मात्रा कम होने लगते हैं।
हम्म हम्म।
माइल्ड को घर में ही ट्रीट कर सकते हैं, उसमें कोई खास नहीं, बच्चे तभी खाने पी थोड़ा इरिटेट लगेंगे, थोड़ा बहुत कमज़ोर लगेंगे, लेकिन वो खा पी सकते हैं।
हम्म। हम्म
तो उसी को घर में क्या करना है, हमारे पास में सभी के घर में ओ आर एस अवेलेबल है, या तो अगर अवेलेबल नहीं रहता है तो आप लोग सीधा अपने आशा दीदी को फ़ोन करके लेके रखना है। अभी के समय में हाँ पैकेट वाला कम से कम हर घर में जहाँ पे भी अंडर फाइव चिल्ड्रन है, दो या तीन से हरदम एक ओ आर एस पैकेट रखना जरूरी है, और जिंक टैबलेट्स भी दिया रहता है।
हम्म हम्म पैकेट वाला। हम्म। हम्म हम्म।
तो वो होने से बस ओ आर एस पीते रहना है बना के, और जिंक टैबलेट एक खाना है उसको सवेरा शाम चौदह दिन के लिए।
हम्म। हम्म।
तो ये सब अगर खाएंगे घर में तो बच्चा बच्चा रहेगा।
हम्म और ये आपको अपने आंगनवाड़ी दीदी से मिल जाएंगे।
हाँ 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 आंगनवाड़ी और आशा दीदी से उनको बात करना है।
आशा दीदी से ओके। हम्म।
और अगर सीरियस कंडीशन में आता है कि वो बिल्कुल ऐसे बहुत कमज़ोर है, खा पी नहीं रहा है ड्यू टू सीवियर डिहाइड्रेशन, तो बेस्ट है उसके लिए इंतज़ार नहीं करना है, हॉस्पिटल में जाना है। हॉस्पिटल में हम लोग आईवी फ्लूइड्स वगैरह वो डॉक्टर लोग करेंगे, तो उसके लिए आप चिंता करना नहीं, बस वो समय पे पहुंचा दीजिएगा।
हम्म हम्म। ओके।
लेकिन समय पे पहुंचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कभी कभार ऐसे होता है कि लोग हॉस्पिटल ले नहीं जाते बच्चों को सीरियस कंडीशन में भी ना, तो ये वाला चीज़ नहीं करना है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ।
जो भी हो, जैसे ही बच्चा खाना पीना बंद करता है उनको ये मतलब Diarrhoea के कारण, तो इंतज़ार मत कीजिए, हॉस्पिटल में पहुंचाइए।
हम्म।
आजकल हम लोग के पास में एम्बुलेंसेस भी है, जो आपका नियरेस्ट हॉस्पिटल में एम्बुलेंसेस होगी, आपके पास में फ़ोन होगा, 108 में डायल कीजिए, वहाँ से कोई पिकअप करेगा, आप बताना है कि ये फलना फलना बस्ती में ये पेशेंट है, तो उन लोग वहाँ से सीधा एंबुलेंस को भेज देंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो एंबुलेंस वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई आपको चार्जेस नहीं लेंगे।
अच्छा, कैपिटल में भी और डिस्ट्रिक्ट में भी?
हाँ हाँ, कैपिटल में भी, डिस्ट्रिक्ट में भी। ये वाला चीज़ को उन लोग को हम मतलब श्रोतागण को बताना चाहते हैं कि कुछ भी इमरजेंसी 108 में डायल कीजिए, एम्बुलेंसेस आएंगे और आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में पिक एंड ड्रॉप करेंगे।
अच्छा, श्रोता मित्रों याद रखिए 108 एम्बुलेंस का नंबर है, आपको पिक और ड्रॉप करेंगे, घर से लेंगे और घर वापस ड्रॉप कर देंगे, बिना किसी पैसे के, मुफ्त में कर देंगे। 108 जरूर याद रखिए। तो हम प्रिवेंटिव मेजर्स पर आते हैं और जैसे शुरू में ही कहा कि ये बच्चों में ज़्यादा तकलीफ है क्योंकि हाइजीन से रिलेटेड है, तो और जाहिर सी बात है अगर बच्चों की बात है तो पेरेंट्स को ही उनका ख्याल रखना होगा। तो किस तरह की सावधानियां पेरेंट्स को बरतनी चाहिए Diarrhoea से अपने बच्चों को बचाने के लिए?
सबसे पहले बच्चों को हैंड वॉशिंग वो तो सिखाना ही है। जो भी बच्चे खुद खा सकते हैं वो हैंड वॉशिंग बहुत इम्पोर्टेंट है।
हम्म। हम्म हम्म।
और उसके बाद में पानी बिल्कुल साफ होना है। पोर्टेबल वाटर हम बोलते हैं ना, पोर्टेबल वाटर कहेंगे तो वो कलरलेस होते हैं, उससे कोई दुर्गंध नहीं आती, स्मेल नहीं आते हैं, उसमें कोई मतलब ये बैक्टीरिया जो हम लोग बोलते हैं वो नहीं होना चाहिए।
हम्म। हाँ।
तो ये सब दो तीन पैरामीटर है, उसके मुताबिक अगर पानी है तो पोर्टेबल है। और अगर पोर्टेबल वाटर आपको अगर टेप से नहीं आते तो हम यही कहेंगे कि बॉईल कीजिए पानी को, जो भी पानी आता है उसको बॉईल कीजिए।
हम्म।
और बॉईल मतलब वो वही roll boiling minimum for twenty minutes. उसके बाद में स्टोर, जहाँ पे पानी आप स्टोर कर रहे हैं वो भी यूटेंसिल साफ वाला हो, और उस पानी को जो आप निकाल रहे हो वो ग्लास या वो स्पून वो साफ हो, और जिस ग्लास में आप पीते हो वो भी साफ हो।
हम्म। हाँ।
और जो बच्चे बिल्कुल खाना नहीं खा पा रहे हैं, माँ, माँ के ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं ना, तो ब्रेस्ट फीडिंग कंटिन्यू करना है।
हम्म हम्म।
और ब्रेस्ट फीडिंग से भी कभी कभार ये होता है कि Diarrhoea हो सकता है। मेनली माँ को अपना जो निप्पल होता है ना, स्तन को या ब्रेस्ट को, उसको हरदम क्लीन मेंटेन करना है।
अच्छा। हाँ। ओके।
और अगर स्पेशली हम लोग के बहुत से गांव के औरत खेत में काम करते हैं, खेत में काम करते वक्त पूरा बदन डर्टी हो, हाँ, तो उसके जब भी ब्रेस्ट फीडिंग के आगे ये ध्यान रखिए वो अपना निप्पल अपना ब्रेस्ट को साफ करके ना अच्छा से उसके बाद ही दूध पिलाए, नहीं तो फिर वो, वो भी Diarrhoea होने का चांसेस होता है।
हम्म हम्म हाँ। पसीना हो जाता है, गंदा। हाँ। जरूर। हम्म हम्म हम्म
तो ये सब कुछ मोटा मोटा चीज़ है, उसको याद रखना चाहिए उनका हरदम।
हम्म पेरेंट्स को, बच्चों के लिए।
हाँ, पेरेंट्स को।
हाँ, क्या ये Diarrhoea कम्युनिकेबल मीन्स किसी एक बच्चे से दूसरे बच्चे में फैल सकता है?
नहीं, Diarrhoea कम्युनिकेबल नहीं है ये, लेकिन ऐसे होता है कि जैसे कि उसमें कम्युनिकेबल एक अलग तरीका से होता है, जैसे कि एक आदमी डायरिया है या एक बच्चा डायरिया है तो वो टॉयलेट कहीं और पास कर देता है।
ओके। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हाँ।
क्योंकि हमारे यहाँ में जहाँ जहाँ पे सैनिटरी टॉयलेट नहीं है वह ओपन एयर डेफिकेशन होता है।
हाँ हाँ।
तो जैसे कि एक ओपन एयर वो किसी सरफेसेस में या किसी ज़मीन पे वो कर दिया, बारिश गिरता है तो बारिश का पानी तो ये इसको भी ले जाके नाला नाला से फिर वो वाटर सोर्स में तो इसमें अगर कोई बैक्टीरिया था तो उसका बैक्टीरिया वाटर सोर्स में पहुंच जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो वहाँ में तो डाइल्यूट हो जाता है, लेकिन बैक्टीरिया तो पानी में है। तो फिर वो कम्युनिटी टेप का थ्रू आएँगे, उसको कोई बगैर बॉईल के पिएगा तो वो भी स्प्रेड हो जाता है।
हम्म। ओके। हम्म।
तो इसीलिए मेनली हम लोग इसीलिए हम लोग बोलता है कि जो ओपन एयर डेफिकेशन को उसको टोटली प्रिवेंट करना है, क्योंकि कोई कोई हमारे यहाँ में शिकार करने का शौक है और जंगल में जाते हैं, घर से या बस्ती से पाँच छः किलोमीटर पहाड़ के ऊपर में गया, वहाँ पे उसका डायरिया हो गया, वो वहाँ पे टट्टी किया, बारिश गिरा तो वो पाँच किलोमीटर वाला भी तो वो तो नाला पे आके यहाँ गाँव तक आ सकता है।
हम्म हम्म। हाँ। गाँव में फिर।
तो इसीलिए हम लोग ओपन एयर डेफिकेशन को कहते हैं कि टोटली प्रिवेंट कीजिए। और फिर जो सैनिटरी टॉयलेट है, सैनिटरी टॉयलेट का मतलब वो है जो कि हमारे टॉयलेट ग्राउंड वाटर के साथ में कंटामिनेट नहीं करना है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो इसीलिए प्रॉपर सैनिटरी जो सेफ्टी टैंकी होना है, प्रॉपर वहाँ में पैन होना है और प्रॉपरली ऐसे हो कि वहाँ पे स्ट्रक्चर हो जो कि प्राइवेसी भी मेंटेन करे और वहाँ से दुर्गंध भी ना आए और उस टॉयलेट को कोई भी रोडेंट या कोई भी एनिमल एसेस नहीं कर सकना चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म।
अगर ये दो तीन कैटेगरीज को अगर फुलफिल करते हैं तो तभी सैनिटरी टॉयलेट कहेंगे। तो इसीलिए हमारा ये रिक्वेस्ट है सभी जो भी श्रोतागण है, डायरिया के साथ में जो आप लोग अपने पर्सनल हाइजीन के साथ खाना पीना को केयर करते हुए अपना जो ओपन एयर डेफिकेशन को टोटली प्रिवेंट कीजिए।
हम्म। हम्म
अगर ओपन एयर डेफिकेशन तभी प्रिवेंट हो पाएगा जब आपके पास में सैनिटरी टॉयलेट हो।
हम्म। जब हमें डायरिया होता है, ये बड़ों के लिए भी है कि डायरिया के दौरान किस तरह का जो खाना पीना है वो हमको मेंटेन करना चाहिए।
जब डायरिया होता है तो हम लोगों का पेट या इंटेस्टाइन लाइनिंग वीक हो जाते हैं क्योंकि इन्फेक्शन है।
हम्म
तो नॉर्मल खाना को जैसे डाइजेस्ट कर सकता है ना, तो वो डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे।
हम्म।
मसालेदार हो या जैसे हम नॉर्मल खाना में तो उसको डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम होता है, तो क्योंकि वो स्ट्रेस में है हमारे इंटेस्टाइन।
हम्म हम्म।
तो बेस्ट है ऐसे खाना खाए जो जिसको इजीली डाइजेस्ट कर सके। तो जैसे कि हम लोग कैंजी बनाते हैं या जैसे कि हम लोग खिचड़ी बनाते हैं तो उसको पतला से बना के सिर्फ नमक के साथ में जितना सकता है मसाला चिल्ली ये सब अवॉइड कीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मीट मैं फ्लेश ऐसा नहीं खाएंगे, थोड़ा बहुत उसके अगर सूप हो सब अगर डालते हैं तो कोई इशूज नहीं है, लेकिन मसाला और प्रॉपर ये बल्क वाला वो सब अवॉइड करने से ठीक है जब तक आपका डायरिया मतलब एपिसोड मतलब रोकने ठीक नहीं हो जाता।
हाँ। हम्म हम्म। खत्म ना हो।
तो ये सब खाना खाना है जो सिंपल हो और इजीली डाइजेस्टेबल हो, तो ये खाना खाना चाहिए।
हम्म। ठीक है। तो सरकार की तरफ से, सरकार मतलब आपके डिपार्टमेंट की तरफ से क्या क्या तैयारी है डायरिया की रोकथाम के लिए? आप लोग क्या क्या कार्यक्रम कर रहे हैं?
हमारे यहाँ पे फ़िलहाल हेल्थ सिस्टम जब भी आप कोई केसेस होंगे तो उसको ट्रीटमेंट के लिए तो रेडी है ही है, लेकिन तब भी हम एक कैंपेन मोड में हम लोग हर साल मतलब ये डायरिया अवेयरनेस भी जनरेट करते हैं और उस पीरियड में जो भी डायरिया केसेस आते हैं उसको हम एग्रेसिवली मैनेज भी करते हैं।
हाँ। हम्म।
तो जैसे कि प्रीवियसली हम लोग intensified Diarrhoea control fortnight IDCF, तो ये हम लोग जून जुलाई के मंथ में हम लोग करते थे पंद्रह दिन के लिए।
हाँ। हम्म।
और अभी इस साल गवर्नमेंट ऑफ हमारे भारत सरकार ने ये वाला एक्टिविटी को और बढ़ा दिया है।
हम्म।
तो इस बार से उन लोग कहेंगे ये वाला जो इंटेंसिफाइड डायरिया कंट्रोल फोर्टनाइट को नाम को स्टॉप डायरिया कैंपेन अभी दे दिया है।
हम्म। स्टॉप Diarrhoea campaign.
Campaign, हाँ। तो इसमें ये पंद्रह दिन के बजाय दो महीना का एक्टिविटी होगा और इसके अंदर में हम लोग अवेयरनेस जनरेशन पे ज़्यादा फोकस करेंगे कम्युनिटी लेवल को कि अवेयर कैसे प्रिवेंट कर सकता है, क्योंकि Prevention का अगर नॉलेज जानेंगे तो ऑटोमेटिकली सभी अपना प्रिवेंटिव मेजर्स को अपनाएंगे, तो दवा की भी जरूरत नहीं है इनफैक्ट, तो वो है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हाँ। हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए मेनली इसमें हम लोग अवेयरनेस जनरेशन पे जाएंगे, Prevention पार्ट पे।
हम्म हम्म।
और इसीलिए हम लोग ऑलरेडी बोला है कि हम लोग आशा आंगनवाड़ी वर्कर्स और हमारे ए एन एम्स को ऑलरेडी ट्रेन किया हुआ है, तो इसको हम लोग इस बार फिर इंटेंसिफाई करेंगे कि उन लोग हाउस टू हाउस विजिट करें और उन लोग का हाउस टू हाउस विजिट करके उन लोग वहाँ में क्या क्या इन्फॉर्मेशन देते हैं उसके हम लोग फॉलो अप करके देखेंगे कि इन्फॉर्मेशन के साथ में उन लोग का हर विजिट सेशन का हम लोग एक फ़ोटो भी भेजने के लिए बोला है, वीडियोस भी हम लोग देंगे, सो that ensure करना है कि ये लोग वो चीज़ को बोल रहे हैं या ग्राउंड लेवल पे, हाँ।
हाँ। हम्म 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 हम्म। हाँ। ग्राउंड लेवल पे काम चल रहा है। हम्म।
और उसके बाद में हम लोग फिर भी इनको कम से कम ईच घर में तीन तीन ये ओ आर एस से और चौदह चौदह टैबलेट हम जिंक टैबलेट्स भेजेंगे, तो वहाँ पे देंगे वो एक एक बच्चे, अगर दो बच्चे हैं तो फिर उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं छः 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 और ट्वेंटी एट टैबलेट्स।
हम्म। ओके। अच्छा। हम्म हम्म।
तो ये करके हम लोग हर आंगनवाड़ी और आशा के साथ में भेजेंगे और ये हर घर में पहुंचना जरूरी है जहाँ पे भी बच्चे हैं।
हम्म।
और इसके बाद हमारे यहाँ पे उन लोग को हाइजीन, जब वो घर में जाएंगे ओ आर एस को कैसे प्रिपेयर करना है, क्योंकि बहुत से लोग ओ आर एस को कैसे प्रिपेयर करने जानते नहीं है, उसका ट्रेनिंग देंगे घर में।
हाँ।
और साथ में जैसे कि अगर कभी कभार ओ आर एस नहीं होते तब भी डायरिया हो जाता है, तो घर में हम लोग का जो होम मेड जो फ्लूइड होता है ना, सूप, कौन सा सूप ज़्यादा अच्छा रहेगा, अगर आप मिल्क के साथ पियेंगे तो कैसे डाइल्यूट करके पिलाना है बच्चों को, वो सब डिटेल उनको आप बता बता के जाएंगे।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो ये वाला एक्टिविटी हम लोग दो महीना के लिए अच्छा से बोलेंगे। और साथ में हम लोग दूसरे डिपार्टमेंट के साथ में टाई अप कर रहे हैं, जैसे कि पीएचईडी डिपार्टमेंट जो लोग उनको पानी वगैरह देते हैं उनको हम लोग हाँ सैनिटेशन पार्ट को हम लोग बात करके उन लोग के साथ में भी कुछ कमिटीज स्टेट लेवल पे भी होंगे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी होंगे और विलेज लेवल पे भी होंगे।
हाँ, पानी और सैनिटेशन लोग के। हम्म।
अगर कुछ वाटर इश्यूज आते हैं तो वो कमेटी में उन लोग डिस्कस करके as per the local challenges solution निकाल के आगे बढ़ेंगे।
hmm.
तो ये सब चीज़ अभी हो रहा है। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस साल दो, दो तीन बच्चे जो हम लोगों ने खोया है, हम चाहेंगे कि अगले साल किसी बच्चे को नहीं खोएंगे।
हम्म हम्म।
तो ये हमारा टारगेट है।
हम्म हम्म हम्म।
और ये करने के बाद में डिस्ट्रिक्ट लेवल से भी स्टेट लेवल से ऑफिसर्स मॉनिटरिंग के लिए क्रॉस चेक करने के लिए जाएँगे रैंडमली।
कम्युनिटी की बात आपने की तो कम्युनिटी मतलब पंचायत जो है इसमें बहुत एक अच्छा काम कर सकते हैं जहाँ तक हम देख सकते हैं क्योंकि अगर आप अपनी ही भाषा में अपने ही ढंग से अपने ही लोगों को समझाएँगे तब जाके गाँव वालों के स्पेशली उनके दिमाग में ज़्यादा बात बैठेंगे।
आपने जो बोला बहुत सही बोला। तो हमारे ये प्रोग्राम में एक एडवोकेसी कंपोनेंट भी है यहाँ पे।
जी।
एडवोकेसी कंपोनेंट में ऐसे है कि हम लोग जब ये इसको प्रोग्राम को रोल आउट करेंगे तो इसमें हम लोग अपने स्टेट लेवल पे हम लोग अपने जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री जी है उनको रिक्वेस्ट करके उनके तरफ से या तो उसको स्टेट लॉन्चिंग करवाएँगे या तो उनके तरफ से एक तो मैसेज जाएँगे न्यूज़ में कि ये ऐसे ऐसे होना है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
उसी तरह डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या तो हमारे डीसी साहब या तो एमपी साहब या तो कोई भी मंत्री जो भी उस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है वो लोग इसको डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च करेंगे। और ब्लॉक लेवल पे हमारे जो एएसएम हो या पंचायत के जो भी लीडर्स है वो लोग उनको वहाँ पे एंगेज करके जो उन लोग ट्रेनिंग सेशन में जब होते हैं तो उसमें भी उन लोग ऐसे एनकरेजमेंट के लिए उन लोग वहाँ पे बताएँगे कि ये करना है। और अपने अपने बस्ती में ग्राम मेंबर्स लोग आशा के साथ में मिलके उन लोग अगर कहीं भी कोई प्रॉब्लम होता है तो उन लोग साथ में जाके उसको फैसिलिटेट करेंगे, एडवोकेट करेंगे कि नहीं ये खाना है।
हम्म। वही। हम्म।
तो ऐसे करके मतलब हम लोग चीज़ को आगे बढ़ाएँगे। तो कमिटीज़ में भी जो भी हम लोग का ईच कमेटी में रहते हैं उसमें कोई ना कोई पी पी आर आई का जो भी मेंबर है एज पर That level, तो उन उसका मेंबर उसमें मेंबरशिप में रहेंगे और उनको भी अपना विचार और उनका जो भी सुझाव है उसको भी वहाँ पे उनको रिकॉर्ड करके एज पर इम्प्लीमेंटेशन होंगे।
हम्म हम्म हम्म। ये तो इस साल ही नहीं है, आप हर साल ये इस तरह के कार्यक्रम चलाते हैं तो किस तरह के मतलब जो चैलेंजेस है, जो चुनौतियाँ हैं वो एक आप लोगों को डिपार्टमेंट की तरफ से सामना करना पड़ता है हमारे लोकल्स के साथ या फिर इन गाँव के लोगों के साथ?
इसमें चैलेंजेस फ़िलहाल हमारे पास ये है कि ये वाला जो एक्टिविटी होता है यूजली हम लोग ये बारिश के सीजन में होते हैं।
जी।
तो बारिश के सीजन के कारण क्या होता है कि बहुत से रास्ते ब्लॉक हो जाते हैं, तो हमारे हेल्थ स्टाफ जहाँ में पहुँचना चाहते हैं पहुँच नहीं पाते हैं, वो एक चैलेंजेस है।
हम्म हम्म। हाँ। पहुँच नहीं पाते। हम्म
और जैसे कि रिपोर्टिंग हम लोग को समय पे मिल नहीं पाते हैं, तो हम लोग जिस काम को पंद्रह दिन में ख़त्म करना चाहते हैं या एक महीना में ख़त्म कई कई बार हो उसे भी ज़्यादा समय ले लेता है।
हम्म।
और कुछ कुछ जगह पे अनपढ़ हमारे माँ पिताजी उन लोग के कुछ अपना बिलीफ्स है, तो उसके कारण खुल के हमारे साथ नहीं आ पाते हैं उन लोगों के बिलीफ्स को लेते हुए।
हाँ।
तो ऐसे में कुछ कुछ ऐसे इंसिडेंट हुआ है और अभी भी कुछ कुछ जगह पे ऐसे हो रहा है। तो आइडेंटिफाइड पॉकेट्स को हम लोग टारगेट कर रहा है कि इस साल सही तरीके से अगर हेल्थ डिपार्टमेंट ही नहीं, इस बार हम पीआरआई को भी चल चल के उन लोग के साथ में बात करने के लिए हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे।
हम्म हम्म। और दुख की बात है इस बार हमने कुछ बच्चों को खोया है, लेकिन उम्मीद यही करते हैं कि आने वाले साल में हमारे जो अवेयरनेस कैंपेन है ये बहुत अच्छे से चले और आने वाला साल में हम किसी को Diarrhoea की वजह से ना खोए।
हम्म।
तो हमारा समय भी हो चला है, तो जाने से पहले हम चाहेंगे कि आप अपनी तरफ से हमारे श्रोताओं को कोई संदेश।
तो मेरे तरफ से ये संदेश है कि जो हमने कहा प्रिवेंटिव जो मेजर्स है, आप सबसे पहले अपने हैंड हाइजीन को जैसे हमने कहा मेंटेन कीजिएगा खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद भी धोने के लिए उसे भूलेगा नहीं।
हम्म
और जब भी आप लोग अपने नेचर को या टॉयलेट जाते हो अच्छा से हाथ को धोए। और उसके बाद में आप लोग खेत करने वालों को, स्पेशली खेत करने के बाद जब भी आप खाना खाने आते हो, काइंडली मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा, आप लोग काफ़ी मेहनत करते हो खेत में, तो अगर आप अपना हाथ को नहीं धो के खाओगे फिर कल को Diarrhoea डिसेंट्री हो जाओगे, तो आपका जितना मेहनत किया वाला पैसा आपका ट्रीटमेंट में ऐसे खपत हो जाएगा।
हम्म।
इसीलिए अपना हाथ जो हैंड हाइजीन है काइंडली इम्पोर्टेंट दीजिए। उसके बाद पानी पे ध्यान दीजिए, पानी हरदम साफ सुथरा पानी पिए, कम से कम कहाँ में भी हो बॉईल करके तो पानी पी सकते हैं, कोई बड़ा बात नहीं है। 20 मिनट के लिए सिर्फ आपको प्रॉपरली बॉईल करना है, रोल बॉईल करना है और उसको अच्छे तरीके से यूज़ करना है, ये सब चीज़। और हमारे जो डिपार्टमेंट के, हेल्थ डिपार्टमेंट के स्टाफ आके आप लोगों को समझाते हैं, उसको कोऑपरेट कीजिए, उनसे मत भागिएगा, वो आप लोगों के लिए ही आते हैं। घर में इतने कष्ट करके उन लोग दूर चल चल के आप लोग के पास में धूप में बारिश में आते हैं, welcome कीजिए, उनके बाद अच्छा से सुनिए, उन लोगों के फ़ोन नंबर रखिए, जब भी कुछ डाउट है उनको फ़ोन करना है, पता करना है और कुछ हेल्प की ज़रूरत है तो पूछना है। और साथ में मैं आप लोगों से ये भी रिक्वेस्ट करूंगा, अभी हम लोग का जो जुलाई अगस्त में जो हमारे स्टॉप Diarrhoea कैंपेन होंगे, तो इसमें विलेज विलेज लेवल तक हमारे स्टाफ्स आएंगे, आप लोग के साथ में मीटिंग करेंगे, आप लोग के साथ में कुछ अवेयरनेस जनरेशन का कुछ एक्टिविटी करेंगे, उसमें बढ़ चढ़ के आप लोग काइंडली भाग लीजिएगा। और ये देखिए कि आपके कोई भी बच्चे कुछ भी बीमार हो तो घर में इंतज़ार मत कीजिएगा, जल्दी से 108 को डायल कीजिए, एम्बुलेंस आएंगे, एम्बुलेंस के थ्रू हॉस्पिटल में पहुंचाइए। और उसमें totally it is free of cost है। कोई अगर आप लोग को कुछ चार्जेस करता है तो हम लोग स्टेट लेवल पे है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिस्ट्रिक्ट मेडिकल उन लोग को बताइएगा, तो हम लोग देखते हैं कि उसमें कैसे कौन सा प्रॉब्लम उसको हम इन्वेस्टिगेट करके ठीक करेंगे। लेकिन ये totally it is free of cost है, तो उसका ये सब का सर्विसेज का फ़ायदा होता है।
स्वस्थ रहिए, अपने बच्चों को स्वस्थ रहने दीजिए। हम ये नहीं चाहते कोई पाँच साल से बच्चे, छोटे बच्चे डायरिया से मृत्यु हो। ये हम लोग कोशिश करेंगे ज़ीरो डायरियल डेथ्स हो। तो let's see that that things जो हमने बोला है इसको अचीव कर सकेगा। उसके साथ ही मैं यहाँ पे अपने बात को संपन्न करता हूँ। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, हमारे स्टूडियो में आने के लिए, हमें वक्त देने के लिए, और हम आशा करते हैं कि आने वाले दिनों में भी आप हमसे इसी तरह के कार्यक्रमों के साथ जुड़ते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
तो श्रोता, आप सुन रहे थे हमारी बातचीत Diarrhoea और उसके रोकथाम पर, और हमारे साथ स्टूडियो में थे doctor Tana Natung, state nodal officer, child health, Arunachal Pradesh. तो अपने श्रोताओं को जाते जाते यही बोलना चाहूंगी कि Diarrhoea जो है हाइजीन से, साफ सफाई से रिलेटेड है पूरी तरह से। तो हमेशा साफ रहिए, स्वच्छ रहिए, स्वस्थ रहिए और हमेशा सुरक्षित रहिए। और साथ ही इसी तरह के कार्यक्रम और मनोरंजन के लिए AKASHVANI ITANAGAR और अरुण एफएम एक सौ तीन दशमलव एक मेगाहर्ट्ज़ को सुनते रहिए। धन्यवाद।